नमस्कार दोस्तों, KRISHNA HYDRO GARDEN and AQUACULTURE YouTube channel में फिर से एक बार आपको स्वागत है। आज आपको दिखाएँगे कि नॉन रिसर्कुलेटिंग और बिना बिजली के कैसे Hydroponic कर सकते हैं। इसके लिए पहले हमने ये पौधा तैयार किया है। हमने जो पौधा तैयार किया है वो ये सीड ट्रे में हम लगाए थे। ये कुकुम्बर प्लांट है। आप देखिए, इस तरह का प्लांट होना चाहिए और रूट्स एकदम क्लीन होना चाहिए और रूट में कोई भी किसी भी तरह का तकलीफ नहीं होना चाहिए। एकदम पूरा का पूरा रूट चाहिए, टूटे फूटे ना जाए। अब हम एक, एक लीटर का बॉटल ले लेते हैं और देखिए वो बॉटल के पीछे हमने ये छेद कर दिया है, क्योंकि इस बॉटल में हम कोकोपीट परलाइट वर्मिकुलाइट मिक्सचर हम भर देंगे। भरने के बाद उसमें पौधा लगा देंगे। पौधा जब, पौधों का जड़ जब बड़ा होगा तब ये जो नीचे छेद है यहाँ से निकल, निकलेगा, निकल के न्यूट्रिएंट्स में सीधा चला जाएगा। तो देखिए हमने जो ये मिक्सचर तैयार किया है इसमें कोकोपीट सिक्सटी परसेंट है और ट्वेंटी परसेंट पेरलाइट और ट्वेंटी परसेंट वर्मिकुलाइट है। पहले हमने दे दिया है, उसके बाद हमने ये पौधा ठीक कुछ इस तरह से हम लगाएँगे। नीचे पूरा एकदम वो कोकोपीट पेरलाइट का मिक्सचर रहेगा। उसके बाद हम ये पौधा लगाएँगे। उसके बाद फिर से हम वो मिक्सचर डाल देंगे। ध्यान में ये रहना चाहिए कि पौधा का ऊपर का हिस्सा बॉटल के ऊपर रहेगा, बॉटल का अंदर रहेगा उसका जड़। अब हम इसको क्या करेंगे, एक न्यूट्रिएंट्स टैंक में हम इसको रख देंगे जिसमें 2.5 से 5 सेंटीमीटर तक का न्यूट्रिएंट्स हर टाइम रहेगा। अब देखिए इसके लिए हमने जो लिया है एक ट्रे लिया है। आप कोई भी किसी भी तरह का आप ट्रे ले सकते हैं। वो उस ट्रे में आप एक सिस्टम लगा देंगे जिस तरह से ये जो ये ट्रे है उसमें एनी टाइम 2.5 से 5 सेंटीमीटर तक ये जो न्यूट्रिएंट्स है उसका लेवल मेंटेन रहेगा। आपको दिखाते हैं किस तरह का हमने जो ट्रे लिया है और किस तरह का सिस्टम बनाया है। देखिए ये ट्रे हमने लिया है, इसका देखिए, इस कुछ इस तरह से हम इसको रख देंगे, प्लेस कर देंगे और कुछ नहीं करेंगे। और नीचे बॉटल बॉटल का नीचे का जो है हिस्सा, बॉटम का हिस्सा, वो न्यूट्रिएंट्स के टच में रहेगा और कैपिलरी एक्शन से वो ऊपर तक आ जाएगा और ये जो प्लांट है प्लांट के जड़ तक आ जाएगा। उसके बाद जड़ जब बड़ा होगा उसके बाद पूरा नीचे जो छेद है वहाँ से निकल के वो टंकी में जो न्यूट्रिएंट्स है उसमें आ जाएगा। तो उसमें क्या होगा, न्यूट्रिएंट्स से न्यूट्रिएंट्स का जो लेवल है उसी उससे ऊपर तक जो हिस्सा है उसमें क्या होगा, एयरेशन होगा। तो ये एक क्रात्की मेथड का क्रात्की मेथड है। तो इसमें आपका ये न्यूट्रिएंट्स को रिसर्कुलेटिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और इसमें से सिर्फ ध्यान ये रखना है कि ये जो हमने ये जो ट्रे लिया है इसमें आ, मतलब डेढ़ से दो इंच तक न्यूट्रिएंट्स का लेवल एनी टाइम रहना चाहिए। और ये जो ट्रे है इसको हमने ये मल्चिंग सीट से ढक दिया है क्योंकि न्यूट्रिएंट्स के ऊपर अगर सनलाइट गिरेगा तो उसमें एल्गी ग्रोथ होगा, मतलब वो हरा जो एल्गी होता है वो ग्रोथ हो जाएगा। तो इसीलिए हमने ये मल्चिंग सीट से ढक दिया है और कोई इसका कोई कारण नहीं है इसको ढकने का। तो हमने ये जो 2.5 सेंटीमीटर का जो लेवल मेंटेन किया है वो कैसे मेंटेन किया है वो आप आपको दिखा देते हैं। ये देखिए, ये डेढ़ से दो इंच तक, मतलब वो पाँच सेंटीमीटर तक ये जो न्यूट्रिएंट्स का लेवल है, इसको रखने के लिए हमने क्या किया है, हमने यूज़ किया है एक फ्लोटिंग वाल्व यूज़ किया है और एक न्यूट्रिएंट्स टैंक यूज़ किया है। वो न्यूट्रिएंट्स टैंक जो है वो थोड़ा बड़ा है, 1200 लीटर का हमने न्यूट्रिएंट्स टैंक यूज़ किया है। और वहाँ से एक पाइप हमने, अब देखिए ये जो टैंक है ये दोनों टैंक आपस में कनेक्ट हुआ है। तो ये टैंक में हमने ये फ्लोटिंग वाल्व लगाया है। ये फ्लोटिंग वाल्व इस तरह का काम करेगा, ये जो लेवल है, लेवल जब नीचे चला जाएगा तो ये जो फ्लोट वाल्व का जो ये फ्लोटिंग जो ये है, ये जो फ्लोट कर रहा है वो नीचे चला जाएगा। देखिए ये नीचे जाने के बाद ये उसका लेवल मेंटेन करने के लिए ये चालू हो जाएगा। देखिए ये जो है ये एक न्यूट्रिएंट्स टैंक है 1200 लीटर का न्यूट्रिएंट्स टैंक, वहाँ से पाइप से हमने ये इसमें इस फ्लोटिंग वाल्व में कनेक्ट कनेक्ट कर दिया है। फ्लोटिंग वाल्व को जब भी ये न्यूट्रिएंट्स का लेवल नीचे चला जाएगा तो ये ऑटोमेटिकली ये फिल हो जाएगा। ये सिंपल एक मेथड है, ये आपको, ये फ्लोटिंग वाल्व आपको आसानी से ये ऑनलाइन में मिल जाएगा। तो यही है आज का टॉपिक।
सब अच्छे से रहिए, स्वस्थ रहिए, फिर मुलाकात होगी। जय।